प्रशांत जी, पहले आप ही के पास आते हैं आज जरा। ये क्या एक नया टास्क फिर दे दिया आपने विपक्ष को? एक दूसरा सवाल ये कि जब इतनी सारी चीजें उलझी हुई हैं, आपको लग रहा है कि कितनी आसान है आपकी ये डगर? लोकसभा में आएगा, संशोधन करने पड़ेंगे, फिर राज्यों की सहमति, हो पाएगा ये पूरा मामला?
जी साजिद जी नमस्कार।
जी।
देखिए, One Nation One Election की बात कोई आज पहली बार नहीं है। 2014 में जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे उसके बाद से ही लगातार वो One Nation One Election की बात करते रहे हैं और इसके पहले भी कई दो बार तो लॉ कमेटीज की रिकमेंडेशन हुई है। 1982 में इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट थी और अन्य कई बार पार्लियामेंट में डिस्कशन में ये चीज़ें आई हैं और ये मांग काफ़ी पहले से लगातार होती रही है।
जी।
और निश्चित तौर पर कोई भी जब नया कानून नया बिल आता है तो पार्लियामेंट के द्वारा ही पास किया जाता है। ये भी जब कानून One Nation One Election आएगा तो इसमें संविधान में संशोधन करने पड़ेंगे, दो तिहाई बहुमत से इसको पास करना पड़ेगा, संविधान में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। और अगर जो निकाय चुनाव भी अगर हम एक साथ कराएंगे तो उसके लिए विधानसभा से 50% विधानसभा से यानी कि लगभग 14, 15, 16 विधानसभाओं से भी इसको पास कराना पड़ेगा। तो निश्चित तौर पर इसमें पूरी सहमत ली गई है, सभी पार्टी का ऑल पार्टी मीटिंग हुई है, पूर्व राष्ट्रपति जी रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में कमेटी गठित हुई, इसमें मैराथन बैठकें चली है, काफी लंबे समय से एक साल से ये चर्चा चल रही थी और बहुत सारी पार्टियां साथ में भी आई, शरद पवार जी की पार्टी साथ में, एनडीए के अलावा भी अन्य घटक दल साथ में, जगन मोहन जी की पार्टी साथ में, नवीन जी की पार्टी साथ में, नॉर्थ ईस्ट की कई पार्टियां साथ में हैं।
कराना।
तो निश्चित तौर पर हमें विश्वास है इसको हम लोग पास करेंगे, लोकसभा से पास होगा, बाकी विधानसभाओं से ही पास होगा और 2029 में ये लागू किया जाएगा। चूंकि उसके पहले भी जनगणना होनी है, जनगणना के बाद परिसीमन होगा, विधानसभा और लोकसभाओं की संख्या बढ़ेगी, महिला आरक्षण भी लागू होगा। तो ये सब चीजें भी, ये 5 साल की प्रक्रिया है, प्रक्रिया चलेगी और <clears throat> ये देश के लिए भी आवश्यक है, देश की अर्थव्यवस्था के लिए भी आवश्यक है और इसको भारतीय जनता पार्टी एनडीए सरकार जो है इसको लागू करने के लिए कृतसंकल्पित है, इसको हम लागू करेंगे।
लेकिन विपक्ष कह रहा है प्रशांत जी के सिर्फ एक शगुफा है, पहले प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से बोल दिया, फिर एक बार वो सदन से बोल दिए, और अब उनको फिर लग रहा है कि कम से कम 4-5 साल के लिए फिर से उलझा दीजिए देश को।
नहीं, जैसे मैंने कहा कि खाली ऐसा नहीं कि एक ही बार लाल किला से बोला, मोदी जी कई बार इस बारे में बोलते रहे हैं, चूंकि लोगों को उसका याददाश्त कमजोर रही, उन्होंने नहीं ध्यान से सुना होगा, तो 2014 से बोल रहे हैं, 2018 में तो सेमिनार में मैं बोला हूँ छत्तीसगढ़ में, रायपुर में, तो ये सारे प्रोग्राम बहुत पहले से हो रहे हैं, आज से 6 साल पहले की बात तो मैं बता रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
तो ऐसा नहीं कि कोई पहली बार अचानक चर्चा हुई, चर्चा लगातार हो रही थी, चूंकि लागू तब तक नहीं हो सकता जब तक जनगणना नहीं हो सकती थी। डिले इसलिए हुआ कि बीच में कोविड आ गया, 2021 वाली जनगणना नहीं हुई, वो 26 में जनगणना होगी, जनगणना के बाद ही परिसीमन होगा, तभी ये चीजें लागू हो सकती। महिला आरक्षण की बात इतने समय से होती आ रही थी, हमने बिल पास करके किया ना, वो भी 29 से लागू होगा जनगणना के बाद, परिसीमन के बाद, उसी प्रकार ये भी लगेगा। तो ये हर चीज की प्रक्रिया होती है, किसी अब ये संवैधानिक प्रक्रिया है, इसमें तो कुछ समय तो लगेगा ही, तो उस प्रक्रिया का पालन किया जाएगा।
जी जी, समय लगेगा। अशोक जी, Akhilesh Yadav ji जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए सुबह, तो सबसे पहले उन्होंने वही सवाल उठाया जिसकी बात अभी प्रशांत जी कह रहे थे कि भाई महिला आरक्षण भी लागू होगा। उन्होंने कहा बिल लागू करवा दिए, महिला आरक्षण तो आप लागू करवा नहीं पाए, अब आप ये वन नेशन और वन इलेक्शन लिया है, ये एक साजिश है। तो आपको क्या लग रहा है ये साजिश किसके खिलाफ है? क्षेत्रीय दलों के खिलाफ है? कहाँ है साजिश?
देखिए, कई तरफ की साजिश है। अगर इसको देखा जाए तो कई लोगों के खिलाफ साजिश है।
जी
पहले तो आप ही बताइए, जिस तरह से वन नेशन वन इलेक्शन की बात भाजपा कर रही है, उसके जो मतलब क्या पॉजिटिव चीजें क्या बता रही है? पॉजिटिव चीजें दो तीन चीज बता रहे हैं लोग, कह रहे हैं कि इससे देश का आर्थिक भला होगा, देश के पैसे बचेंगे। दूसरी चीज लोग बता रहे हैं कि इससे जो प्रशासनिक मशीनरी का जो इन्वॉल्वमेंट होता है चुनाव में बार बार, तो वो नहीं होगा।
जी जी
इसी तरह से एक दो चीजें बता रहे हैं। लेकिन अगर देश का आर्थिक भला करना होता साजिद भाई, तो आप जो चुनाव में खर्चे हो रहे हैं इसके कई गुने खर्चे, मतलब अगर देखा जाए तो 12 से 15 लाख करोड़ रुपया इन्होंने रिटर्न ऑफ किए हैं उद्योगपतियों के। तो अगर देश की आर्थिक व्यवस्था को देखते हुए अगर ये चाहते हैं कि 5 साल एक बार चुनाव हो, तो ये बात तो बेमानी साबित होती है। और दूसरी बात, अगर ये कह रहे हैं कि इससे बहुत पैसा बचेगा, तो कल को ये बात ये भी कह सकते हैं कि 5 साल में हम इतने हजार करोड़ बचा लिए और तो चुनाव को 10 साल बाद कराते हैं तो और पैसे बच जाएंगे। फिर इसके बाद कहेंगे कि चुनाव कराने की जरूरत है क्या, मोदी जी तो है ही 50 साल के लिए, चलने दीजिए। तो ये सारी चीजें एक काल्पनिक लोक में ले जा रहे हैं इस हिंदुस्तान को। और सबसे बड़ी समस्या जो साजिश इनकी है, साजिश देखिए इसके पीछे क्या है कि ये चाहते हैं, बात कर रहे हैं ना एक कि हम चाहते हैं वन नेशन वन इलेक्शन, लेकिन इसके बैकग्राउंड में आप जाएंगे, नेपथ्य में जाएंगे तो ये मिलेगा कि ये चाह रहे हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन नहीं, one nation one party, one nation one donation, one nation one PM। तो पीएम तो एक ही होता है, लेकिन ये चाह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी एक बार कुछ ऐसा मुद्दा लेके आएंगे, जैसे पुलवामा टाइप का, इसके पहले मैं कहीं बोल रहा था कि कुछ ऐसा पुलवामा टाइप का इशू लेके आएंगे जिसमें सारे क्षेत्रीय मुद्दे, जो कि महंगाई, बेरोजगारी, किसान आत्महत्या, जो सोकाल मुद्दे माननीय मोदी जी भी उठाया करते थे, ये सारे मुद्दों पे एक साथ मिट्टी पड़ जाएगी, रेड कारपेट बिछा देंगे और उसके बाद चुनाव, मतलब प्रधानमंत्री से लेके ग्राम प्रधान तक भाजपा भाजपा भाजपा। लेकिन देश की जनता जानती है कि आप एक बार अगर वादे करके भूल जाते हो या झूठे वादे करते हो, तो अगर जनता को 5 साल बाद मौका मिलेगा साजिद भाई, तो ये तो उसके साथ नाइंसाफी हुई ना। तो अगर मोदी जी मान लीजिए वादा किए कि हम ये काम करेंगे, वो काम नहीं किया उन्होंने। राज्यों में जब चुनाव होता है, मान लीजिए 2 साल 3 साल बाद राज्यों में चुनाव होता है, तो जहां जहां भाजपा की सरकारें हैं तो जनता उसका जवाब देती है कि मोदी जी ने फलाने बात बोली थी और वो बातें पूरे नहीं किए। तो जनता तो हर चाहती है कि हमेशा इस तरह का मौका मिले कि उसके साथ जो व्यक्ति या जो पार्टी वादा की है उस वादे को अगर नहीं पूरा करती है तो जनता उसको चाहती है कि हम चुनाव में उसका मूल्यांकन करेंगे।
हाँ
लेकिन ये मूल्यांकन से भागने वाले लोग हैं, ये मन की बात सुनाने वाले लोग हैं, ये जनता की मन की बात तो कभी सुने नहीं आज तक। तो इसलिए चाहते हैं कि हम जनता के बीच बार बार नहीं जाएंगे, अपना चेहरा दिखाने बार बार कौन जाएगा, इतना बवाल झेलने, एक बार चुनाव खत्म, 5 साल के लिए हम बन गए तानाशाह। तो ये सारी चीजें हो रही हैं। और दूसरी बात, इनके पास बहुमत भी नहीं है साजिद भाई। आप 2/3 बहुमत 543 का है लोकसभा, 2/3 बहुमत जोड़ लें, लगभग 363-62 के लगभग चाहिए।
जी,
इनके पास है कितना?
362, हाँ
इनके पास है कितना? इनके पास तो है नहीं आंकड़ा।
293।
ये कह रहे हैं विपक्ष के लोग फलाने हमारे साथ है, ये हमारे साथ है। अरे आप अपने एनडीए में देखिए कितने लोग इसके साथ है, पहले तो आप अपने घर में देख लीजिए कि कितने लोग आपके साथ हैं। ये नहीं बता रहे हैं आप, विपक्ष की बात बता रहे हैं। तो ये दूर की कौड़ी है, इनके पास बहुमत है नहीं।
ठीक ठीक,
ये सारी देखिए लब्बो लुबाब ये है कि ये चाहते हैं कि बाकी मुद्दों पर कोई बातें नहीं, कोई बात नहीं किसी मुद्दे पर हो, ये बात सिर्फ तो वन नेशन वन इलेक्शन पर।
चलिए देखते हैं दूर की कौड़ी अशोक जी कितनी पास रहेगी बीजेपी की। मैं एक चीज यही जानना चाह रहा था कि क्षेत्रीय दलों के लिए क्या दिक्कत हो सकती है, लेकिन पासवान जी, Akhilesh Yadav जी या एआईएम या दूसरे क्षेत्रीय दल, उनकी जो चिंता है वो यही है कि साहब जब चुनाव देश में इस तरह से होगा तो बीजेपी वर्सेस कांग्रेस होने के ज्यादा चांस हैं या राष्ट्रीय मुद्दे होंगे। लेकिन बहन जी तो समर्थन में आ गई और बहन जी ने जो अलग लकीर खींची है उसके मायने क्या है?
देखिए, जो सत्ता पक्ष या जो विपक्ष है, जो राजनीतिक दल है, वो जो कह रहे हैं उनकी अपनी जो प्राथमिकताएं उस हिसाब से कह रहे हैं।
जी।
बहन जी जो कह रही हैं, मुझे लगता है कि बहन जी की जो बातें हैं वो मान्यवर कांशीराम जी की स्थापनाओं से बिल्कुल उल्टी है।
हम्म
मान्यवर कांशीराम जी कहा करते थे कि जो मजबूर सरकार होगी वह आम जनता के लिए अधिक जिम्मेवार होगी, अधिक जवाबदेह होगी और उसमें लोकतंत्र की अधिक मजबूती शामिल होगी, आम जनता के लिए अधिक ख्याल करेगी वो जो मजबूर सरकार होगी।
हम्म
और मजबूत सरकारें हमेशा आम जनता के खिलाफ भी काम कर सकती हैं, ये मान्यवर कांशीराम जी का मानना था। इस रूप में कह रही है वो मैं वही जवाब दे पाएंगे। मैं दूसरी बात कहना चाहूंगा कि एक One Nation One Election मेरे लिए आम जनता के लिहाज से बहुत खतरनाक होगा।
हाँ
इसलिए होगा, सत्ता पक्ष हमेशा चाहता है कि उसकी सत्ता हमेशा बनी रहे, चाहे वो सत्ता में जो भी हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो। लेकिन आम जनता चाहती है कि सत्ता पक्ष को निरंकुश न बने, उसके लिए जरूरी है कि वो चुनाव में उसको जवाब दे सके। अभी अशोक जी सही कह रहे थे कि अगर जब चुनाव आता है तो जो वादे किए जाते हैं उन वादों को परीक्षा करने का, उन वादों पे जवाब देने का मौका आम जनता को मिलता है।
अगर आम जनता की भलाई के लिए यह चुनाव सारी प्रक्रिया की जा रही है तो मेरा एक सुझाव है कि जो घोषणा पत्र है या गारंटी है, जो संकल्प पत्र है, उसको भी चुनावी एफिडेविट का हिस्सा बना दिया जाना चाहिए। उन सरकारों को भी बाध्य किया जाना चाहिए कि यदि आप अपने घोषणा पत्र पे चुनाव जीत के आते हैं तो आपकी ये जिम्मेवारी है उनको पूरा करने की। लेकिन चुनावी घोषणा पत्र जो है वो उस वर वधु के बायोडाटा की तरह होता है कि शादी से पहले बायोडाटा को देखते हैं, शादी के बाद कोई नहीं पूछता उस बायोडाटा को।
जी नहीं, बिल्कुल ये तो आप सही कह रहे हैं, कम से कम कुछ नहीं तो उसे लीगल डॉक्यूमेंट बना दो। अगर जो भी पार्टी अपने घोषणा पत्र को पूरा ना कर पाए, जनता अदालत में कम से कम उसे चैलेंज कर दे। विजय उपाध्याय जी, एक सरकार की तरफ से दलील दी गई कि साहब देखो, आर्थिक जो कम से कम जो इतना सामान होता है, आज पूरी मशीनरी लगती है, बार बार इलेक्शन के मोड में देश रहता है, कहीं से अगर सरकार शुरुआत कर रही है तो इसमें दिक्कत क्या है?
नहीं, बहुत सी दिक्कतें हैं One Nation One Election में।
जी।
सबसे बड़ी बात तो ये कि हमारी डेमोक्रेसी में कोई नई चीज शुरू करने में बहुत बाधाएं आती हैं। हमेशा से आप देख लीजिए, देश में जब भी किसी नेता ने कोई नया काम करने की कोशिश की तो बहुत से सवाल उठे, उनकी पार्टी के भीतर से भी, पार्टी के बाहर से भी, और बहुत बार ऐसा हुआ है कि वो नई चीजें नहीं हो पाई और कई बार अगर हुई तो उसका फायदा भी मिला। तो मुझे ऐसा लगता है कि One Nation One Election में की राह में तो बहुत रोड़े हैं।
जी।
अभी इसमें जनगणना होने वाली है, सेंसस भारत का नहीं हुआ है जो 2021 में होना था, कोरोना की वजह से नहीं हो पाया। सेंसस होगा, फिर डिलिमिटेशन होनी है, महिलाओं का आरक्षण होना है, तो बहुत से टास्क हैं केंद्र सरकार के पास पहले से। और One Nation One Election करना एक तो <clears throat> सैद्धांतिक रूप से बहुत अच्छा है, आर्थिक रूप से भी अच्छा है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो लॉकडाउन पीरियड होता है राज्यों में चुनाव के समय में कि भाई कितने समय आचार संहिता लागू रहेगी, आप कोई नया काम नहीं शुरू कर सकते, बल्कि पुराने काम भी जो चल रहे होते हैं वो भी ठहर जाते हैं, ठेकेदारों के पेमेंट तक रुक जाते हैं, तो एक ब्रेक लग जाता है।
हाँ।